तो दाड के लिए अभी आर्मी के लिए आर्मी के लिए बापने और आगे बर कुछ कर ले तब कुछ न कुछ हो जाएगा हाँ अगर जो दिल से मेहनत करते हैं उनको पताओ कि मेरा मेहनत कहा है और खुद सैटिस्पाय होते हैं अपने मेहनत के लिए ऐसा ही एक इंस्पायर वीडियो मैं आपके सामने लेकर आया हूँ जो फोजी लबर से और जो भी भाई इस वीडियो को देख रहे हैं जरूर सेर करियेगा ऐसे वीडियो बहुत कम मिलता है एक इंस्पायर वीडियो जो खासगर आर्मी लबर और जो फोजी लबर हैं उन लोगों के लिए है साथी जो भी रेस्पेक करते हैं उन लोगों के लिए है दरासल ये भाई परदिप महरा जो उत्तारखन आलमोरा का रहने वाला है एक कमपनी में जोग करता है जहां पे रूम रेंग लेके बैठता है वहां से जो काम करने का दूरी तक्डिवन 10 किलो मिटार है और रात को जब डूरी खतम हो जाता है वो 10 किलो मिटार दोरते हुए आता है क्योंकि उसको इंडियान आर्मी जैन करना होता है कुछ जजबे को भाई दिल से सेलूट सब्समा ऐसे लोग बहुत कम मिलेंगे जो अपने डूरी भी करते हैं और साथी साथ अपने प्रैक्टिस अपने मेहनत जारी रखते है आपको इस वीडियो जरूर देखना चाहिए आजे छोड़ देता हूं मैं तुमको ना ना मैं ऐसे जाओंगा दोड़ते में क्यों जा रहे हो कहां से काम कहां करते हो मैं शक्तर सोला तो गाड़ी में छोड़ देता हूं ना गाड़ी में छोड़ देता हूं जाओंगा दोड़ के लिए अभी आर्मी के लिए आर्मी के लिए? बाप प्रेश क्या ना भे तुमारा बेटा? प्रदीप मेरा तुमारा कहां के रने माले हो? उत्रा खन्नलमोडा उत्रा है अल्मोडा? यार सुन मैं छड़ दियूने तेग दो भाई साथ में रहते हैं और घर पे मुमी हस्पितारी से इस परकार चेव खर्चा चलाते हैं साथ में अपना मेहनाद भी जारी रखते हैं केवल केवल इंडारावी में जॉइन होने के लिए सच में ऐसे लोग बहुत कम होते हैं इतना responsibility उठाने के लिए इस 19 साल के एज में ऐसे लोगों को सच में उनको सनमान मिलना चाहिए और इनसे जो भी है जो भी देख रहे हैं इस वीडियो को उनसे ये सीखना चाहिए ये वीडियो काफी viral है आज पूरे इंटरनेट पे लोग म मिलियांस पे सेर कर रहे है साथ ही कुछ एंकर्स भी आ इन भायों का इन परदिप महरा का इंटरव्यू ले रहे है बाके में ये एक इंस्पैर है खासकर जो फोजी लबर से जो आर्मी लबर से मैं इतने कहना चाहूंगा इस वीडियो को अगर आपने देख लिया तो ये द एक दिन ज़रूर रंग लाएगी ये मेरा 100% गैरंटी है हाँ अगर वीडियो अच्छा लगा ज़रूर लाइक और सेर किजिएगा और भायों की भी ताकि ऐसे वीडियो में एक इंस्पार से मिलता है कुछ लोग होता है जो कि कुछ देखने से उनका मूट कुछ हाई हो जा आप से भी कोछ जाहिए